IGNOU में फिर से आ गया है प्लेसमेंट, यानी कि IGNOU आपको नौकरी ऑफर कर रहा है और इस बार आप दो कंपनी से नौकरी प्राप्त कर सकते हैं, जिसके तहत आप बीस हज़ार रुपये से लेकर के तीस हज़ार रुपये तक की नौकरी प्राप्त कर सकते हैं। और आज मैं आपको इसी के बारे में डिटेल में बताने वाला हूं, तो वीडियो को कंप्लीट देखिए और IGNOU से रिलेटेड सभी अपडेट और नोटिफिकेशन टाइम टू टाइम पाने के लिए चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए ताकि नए वीडियोस का नोटिफिकेशन आपको मिल सके। तो चलिए शुरू करते हैं। पहले आप हमारे वेबसाइट पर आएंगे, इसका लिंक नीचे दिया हुआ है और यहाँ पर आने के बाद आपको एक ऑप्शन मिल जाएगा जॉब अलर्ट, इस पर आप क्लिक करेंगे, ये पेज ओपन हो जाएगा IGNOU का ऑफिशियल वेबसाइट, जहां पर इस नोटिफिकेशन को अपडेट किया गया है। इस बार जो प्लेसमेंट आया है वो दो कंपनी में आया है, एक एयर इंडिया सेट्स में और एक अप्तारा में। दोनों का ही नोटिफिकेशन यहाँ पर दिया हुआ है। पहले एयर इंडिया के बारे में बात कर लेते हैं, इस पर आप क्लिक करेंगे, फिर ये पीडीएफ फाइल ओपन हो जाएगा जिसमें इसके बारे में डिटेल में बताया गया है, तो इसको आप ध्यान से समझिए। पहले बात करते हैं पोजीशन के बारे में कि अगर आपका इसमें सिलेक्शन होता है तो किस पोस्ट पर आपको काम करना होगा। तो यहाँ पर आपको बताया गया है कस्टमर सर्विस एग्जीक्यूटिव और यहाँ पर नेचर ऑफ एम्प्लॉयमेंट के बारे में आपको बताया गया है, ये आपका परमानेंट जॉब रहेगा। यहाँ पर आपको रिस्पॉन्सिबिलिटी के बारे में बताया गया है कि अगर इसमें आपका सिलेक्शन होता है तो आपके ऊपर क्या-क्या रिस्पॉन्सिबिलिटी रहेगा, उसको आप यहाँ पर चेक कर सकते हैं। नीचे करेंगे तो यहाँ पर आपको स्किल्स के बारे में बताया गया है कि अगर आपको ये नौकरी चाहिए तो आपके अंदर क्या-क्या स्किल्स होना चाहिए, तो इसको आप यहाँ पर डिटेल में चेक कर सकते हैं। और वहीं बात करें सैलरी के बारे में तो यहाँ पर आपको बताया गया सैलरी आपका रहेगा बाईस हजार पाँच सौ बीस रुपए। यहाँ पर आप देख सकते हैं बाईस हजार पाँच सौ बीस ग्रॉस प्लस, इसमें आपका जो है पीएफ भी रहेगा और हेल्थ बेनिफिट वगैरह भी आपको इसमें दिया जाएगा। वहीं अगर वर्क एक्सपीरियंस के बारे में बात करें तो अगर आप फ्रेशर है तो भी आप इसके लिए अप्लाई कर सकते हैं। और एजुकेशन क्वालिफिकेशन के बारे में बात करें तो आपका जो है ग्रेजुएशन कंप्लीट होना चाहिए। और एज लिमिट यहाँ पर आपको बताया गया है मैक्सिमम जो है आपका अट्ठाईस साल कंप्लीट होना चाहिए, तो आप इसके लिए अप्लाई कर सकते हैं। और वहीं बात करें पोजीशन के बारे में, लोकेशन के बारे में कि अगर इसमें आपका सिलेक्शन होता है नौकरी करने के लिए आपको कहां पर जाना होगा, तो यहाँ पर आपको बताया गया है आईजीआई Airport यानी कि Indira Gandhi international airport terminal three new Delhi, ये रहेगा आपके पोस्टिंग का लोकेशन। और यहाँ पर आपको सिलेक्शन प्रोसेस के बारे में भी बताया गया है, जिसमें कि आपको बताया गया है पहले तो आपका एक ग्रुप डिस्कशन होगा और फिर आपका एक फाइनल इंटरव्यू होगा, इसी के आधार पर आपका सिलेक्शन किया जाएगा। और यहाँ पर आपको इंपॉर्टेंट नोट करके बताया गया है डॉक्यूमेंट के बारे में, आपके पास जो है एक पासपोर्ट भी होना चाहिए जो कि दो हज़ार उन्नीस के बाद जारी किया गया हो। और अगर आपने पासपोर्ट के लिए अप्लाई कर रखा है तो इसके ऊपर भी विचार किया जा सकता है, यानी कि आप इंटरव्यू देने के लिए जा सकते हैं। और जब आप प्री प्लेसमेंट के लिए जाएंगे तो वहां पर आपको क्या क्या चीजें बताया जाएगा, तो आपको कंपनी के प्रोफाइल के बारे में बताया जाएगा, जॉब रिक्रूटमेंट के बारे में बताया जाएगा, सीटीसी के बारे में बताया जाएगा। और जब आप इंटरव्यू के लिए जाएंगे तो जो आपका रेज्यूम है यानी कि सीवी है, इसका दो कॉपी आपको लेकर के जाना होगा और IGNOU का जो आईडी कार्ड है इसका भी दो कॉपी आपको लेकर के जाना होगा। और जो सिलेक्शन प्रोसेस है इसमें शाम भी हो सकता है, तो जो आपका रुकने वगैरह का है वो आपको खुद ही देखना होगा। और अगर आप ग्यारह बजे के बाद जाते हैं तो फिर आपको कैंपस में एंट्री नहीं दिया जाएगा। और यहाँ पर कुछ कॉन्टैक्ट नंबर वगैरह भी दिया गया है, तो अगर आप इनसे कॉन्टैक्ट करना चाहे तो कर सकते हैं। और अब बात करते हैं कि इंटरव्यू के लिए आपको कब जाना होगा। तो यहाँ पर आपको बताया गया है, पहले तो कंपनी का यहाँ पर आपको नाम बताया गया है air India sets private limited. और इंटरव्यू के लिए आपको कहाँ पर जाना होगा तो यहाँ पर आपको बताया गया कन्वेंशन सेंटर IGNOU कैंपस मैदानगढ़ी न्यू दिल्ली, यहाँ पर आपको इंटरव्यू देने के लिए जाना होगा। और कब जाना होगा तो यहाँ पर आपको बताया गया है पंद्रह फरवरी दो हज़ार तेईस, ये रहेगा आपके इंटरव्यू का डेट, यानी कि पंद्रह फरवरी को आपको इंटरव्यू के लिए जाना होगा। रिपोर्टिंग और रजिस्ट्रेशन का टाइम आपको बताया गया साढ़े नौ बजे से साढ़े दस बजे तक। और जो आपका प्री प्लेसमेंट है वो ग्यारह बजे स्टार्ट हो जाएगा, तो इसलिए बताया गया है ग्यारह बजे के बाद कोई एंट्री नहीं दिया जाएगा। और यहाँ पर जो दूसरा पोजीशन है यानी कि दूसरा जो नोटिफिकेशन आया है नौकरी का, उसके बारे में बात करते हैं, यानी कि अप्तारा के बारे में, क्योंकि यहाँ पर जो प्लेसमेंट आया है वो दो कंपनी के तरफ से आया है। तो अब अप्तारा पर आप क्लिक करेंगे तो ये पीडीएफ फाइल ओपन हो जाएगा। इसमें भी आपको सेम चीजें बताया गया है, जो कैंपस प्लेसमेंट है वो है अप्तारा की तरफ से। और इंटरव्यू के लिए आपको कहाँ पर जाना होगा तो यहाँ पर आपको बताया गया है convention centre IGNOU campus Maidangarhi new Delhi, यहाँ पर आपको जाना होगा। कब जाना होगा तो आपको बताया गया है पंद्रह फरवरी को जाना होगा। और जो आपका रजिस्ट्रेशन और रिपोर्टिंग का टाइम है इसमें भी सेम है, साढ़े नौ बजे से लेकर के साढ़े दस बजे तक। और जो आपका प्री प्लेसमेंट है वो ग्यारह बजे स्टार्ट हो जाएगा। और वहीं आप नीचे करेंगे तो यहाँ पर आपको पोजीशन के बारे में बताया गया है, जिसमें आपको बताया गया है copy editor and technical writer, ये रहेगा आपका पोजीशन। और इसमें भी आपका ये परमानेंट नौकरी रहेगा। आपके ऊपर क्या क्या रिस्पॉन्सिबिलिटी रहेगा यहाँ पर आपको बताया गया है, तो इसको आप देख लीजिएगा। स्किल आपके अंदर क्या क्या रहना चाहिए वो भी यहाँ पर आपको बताया गया है, तो इसको आप चेक कर सकते हैं। और यहाँ पर आपको सैलरी और इंसेंटिव के बारे में बताया गया है, तो सैलरी रेंज यहाँ पर आपको बताया गया है बीस हजार से लेकर के तीस हजार के बीच में हो सकता है इन हैंड सैलरी। और वर्क एक्सपीरियंस के बारे में बात करें तो अगर आप फ्रेशर है तो भी आप इसके लिए अप्लाई कर सकते हैं, और अगर कोई एक्सपीरियंस है तो भी आप अप्लाई कर सकते हैं। और एजुकेशन क्वालिफिकेशन में आप यहाँ पर आपको बताया गया है आपका जो है मिनिमम ग्रेजुएशन कंप्लीट होना चाहिए विदाउट एनी बैकलॉग के। अगर आपका बैक वगैरह आया था तो फिर ऐसे में आप अप्लाई नहीं कर पाएंगे। एज लिमिट यहाँ पर आपको बताया गया है अठारह से पैंतालीस के बीच में। और अगर आपका सिलेक्शन होता है तो जो पोस्टिंग का लोकेशन है वो रहेगा आपका नोएडा। और सिलेक्शन प्रोसेस की बात करें तो यहाँ पर आपको बताया गया इसमें आपका एक रिटन टेस्ट होगा और उसके बाद फिर आपका इंटरव्यू का दो राउंड होगा।
और इंपॉर्टेंट में यहाँ पर आपको बताया गया है प्री प्लेसमेंट के लिए आप जाएंगे तो इसमें भी आपको सेम चीज़ें है, कंपनी प्रोफाइल के बारे में बताया जाएगा, जॉब रिक्रूटमेंट के बारे में, सीटीसी के बारे में और क्या क्या चीज़ें आपको लेकर के जाना होगा। तो यहाँ पर आपको बताया गया है जो आपका रिज्यूम है यानी कि सीवी है इसका दो कॉपी और IGNOU का जो आईडी कार्ड है इसका दो कॉपी आपको लेकर के जाना होगा। और इसमें भी सेम वही चीज़ें हैं, जो सिलेक्शन प्रोसेस है इसमें शाम भी हो सकता है, अंधेरा भी हो सकता है, तो फिर जो रुकने वगैरह का है शाम का वो आपको खुद ही देखना होगा। और ग्यारह बजे के बाद आप जाते हैं तो फिर आपको कैंपस में एंट्री नहीं दिया जाएगा। और यहाँ पर कॉन्टैक्ट नंबर वगैरह दिया गया है, अगर आपका कोई सवाल वगैरह है तो यहाँ पर जो कॉन्टैक्ट नंबर दिया है, ईमेल आईडी दिया गया है, इनसे आप कॉन्टैक्ट कर सकते हैं। बाकी ये दोनों ही पीडीएफ फाइल को आप यहाँ से डाउनलोड कर सकते हैं। अगर यहाँ से डाउनलोड नहीं होता है तो मैं इसे टेलीग्राम पर भी डाल दूंगा, वहां से भी आप डाउनलोड कर सकते हैं। तो इस वीडियो में इतना ही। अगर ये वीडियो आपको पसंद आया है तो लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और आपका कोई सवाल है तो नीचे कमेंट बॉक्स में बता सकते हैं।